नमस्कार, देखते हैं आज की खास खबर। किसान अधिकारों पर पहली वैश्विक संगोष्ठी का उद्घाटन किसने किया? सही उत्तर है विकल्प ए, द्रौपदी मुर्मू। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में किसान अधिकारों पर पहली वैश्विक संगोष्ठी का उद्घाटन किया। भारत ने कौन से देश के साथ इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग ब्रिज का शुभारंभ किया? सही जवाब है यूनाइटेड किंगडम। भारत और यूनाइटेड किंगडम ने संयुक्त रूप से बारहवीं आर्थिक और वित्तीय वार्ता के दौरान इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग ब्रिज के शुभारंभ की घोषणा की है। भारत ने किस देश के साथ ऊर्जा क्षेत्र में सहयोग के समझौते पर हस्ताक्षर किए? उत्तर है विकल्प सी, सऊदी अरेबिया। वैश्विक ऊर्जा परिदृश्य में दो प्रमुख खिलाड़ी भारत और सऊदी अरब ने ऊर्जा क्षेत्र में सहयोग को बढ़ावा देने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन का शुभारंभ कब हुआ? ऑप्शन सी, g20 शिखर सम्मेलन में। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने g20 शिखर सम्मेलन के दौरान वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन का शुभारंभ किया। किस देश ने हरित जलवायु कोष के लिए दो अरब अमेरिकी डॉलर की प्रतिबद्धता जताई? जवाब है विकल्प डी, ब्रिटेन। ब्रिटेन जलवायु परिवर्तन से निपटने में दुनिया की मदद करने के मकसद से हरित जलवायु कोष के लिए दो अरब अमेरिकी डॉलर प्रदान करेगा। कौन से देश ने सामरिक परमाणु हमला पनडुब्बी लॉन्च की? विकल्प ए, उत्तर कोरिया। उत्तर कोरिया ने अपनी पहली परिचालन सामरिक परमाणु हमला पनडुब्बी लॉन्च की। ट्राइफेड का कलात्मक खजाना कहाँ प्रदर्शित किया गया था? उत्तर है विकल्प सी, g20 शिखर सम्मेलन में। भारत की समृद्ध जनजातीय विरासत और शिल्प कौशल का कलात्मक खजाना ट्राइफेड द्वारा g20 शिखर सम्मेलन में प्रदर्शित किया गया था। महिलाओं के लिए मासिक वित्तीय सहायता योजना कलैगनार मगलीर उरीमाई थोगई थिट्टम कौन से राज्य में शुरू की जाएगी? सही विकल्प है बी, तमिलनाडु। तमिलनाडु सरकार महिलाओं को मासिक वित्तीय सहायता प्रदान करने के उद्देश्य से सामाजिक कल्याण पहल कलैगनार मगलीर उरीमाई थोगई थिट्टम शुरू करने के लिए तैयार है। आईसीआईसीआई बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में किसकी नियुक्ति को आरबीआई की मंजूरी मिली? जवाब है संदीप बख्शी। देश के निजी क्षेत्र के दूसरे सबसे बड़े बैंक आईसीआईसीआई बैंक में संदीप बख्शी को बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में फिर से नियुक्त करने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक से मंजूरी मिल गई है। कौन से रेलवे स्टेशन को आईजीबीसी का ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट मिला? इसका आंसर होगा विजयवाड़ा। विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन को पर्यावरण मानकों में सुधार और यात्रियों को पर्यावरण के अनुकूल सेवाएं प्रदान करने के प्रयासों के लिए भारतीय ग्रीन बिल्डिंग काउंसिल द्वारा प्लैटिनम की उच्चतम रेटिंग के साथ ग्रीन रेलवे स्टेशन सर्टिफिकेट से सम्मानित किया गया। निर्वाचन आयुक्त श्री अरुण गोयल ने किस देश के राष्ट्रपति चुनाव का निरीक्षण करने के लिए दौरा किया?
इसका उत्तर होगा मालदीव। मालदीव के चुनाव आयोग के आमंत्रण पर निर्वाचन आयुक्त श्री अरुण गोयल मालदीव के राष्ट्रपति चुनाव 2023 के संचालन का निरीक्षण करने के लिए मालदीव की मुलाकात की। शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार कौन प्रदान करता है? Option A C S I R. Bharat में विज्ञान के लिए मान्यता प्राप्त उपलब्धियों में से एक मानी जाने वाली शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कारों के 2022 के विजेताओं की घोषणा काउंसिल ऑफ साइंटिफिक और इंडस्ट्रियल रिसर्च CSIR ने की है। कौन से बल्लेबाज ने एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे कम पारियों में तेरह हजार रन पूरे किए हैं? विराट कोहली, विकल्प डी। विराट कोहली ने एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दो सौ सड़सठ पारी में सबसे तेज तेरह हजार रन बनाकर सचिन तेंदुलकर का 19 वर्ष का 321 पारियों का रिकॉर्ड तोड़ा है। बास्केटबॉल में जर्मनी ने किस देश को हराकर विश्व कप जीता? सही जवाब होगा सर्बिया। जर्मनी ने सर्बिया को हराकर पहली बार बास्केटबॉल का फीबा विश्व कप 2023 जीता। विश्व के सर्वश्रेष्ठ देशों की रिपोर्ट 2023 में कौन से देश ने दुनिया के सर्वश्रेष्ठ देश का खिताब जीता? सही विकल्प होगा डी स्विट्जरलैंड। नवीनतम अमेरिकी समाचार और विश्व रिपोर्ट की वार्षिक सर्वश्रेष्ठ देशों की रैंकिंग के अनुसार स्विट्जरलैंड ने एक बार फिर दुनिया के सर्वश्रेष्ठ देश का खिताब अपने नाम किया है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ऐसे ही बढ़िया प्रेजेंटेशन के साथ Current Affairs के महत्वपूर्ण प्रश्नों हर रोज प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।